आज का हमारा टॉपिक है राय सिंग आफ बिकाने जिनका शासनकाल 1574 इस्वी से 1612 इस्वी तक रहा है राय सिंग वासदा एल्डर सब आफ कल्यानमल राठोर का बड़ा पुत्र था इसका जनव 20 जुलाई 1541 इस्वी में हुआ था इन नागोर कोट हैं इन 1570 इस्वी में नागोर दर्बा हुआ था ही जॉइंड दा रोयल आर्मी औफ अग्बर वह अग्मर के शाही सेना से जुड़ गया एं शॉटली बिकेम अग्बर्स लॉयाड और जल्द ही अग्बर का विश्वास्पात्र बन गया पहने अग्बर ने 1572 इस्वी में जोगपूर प्रदहान के रूप में राय सिंग को निफ्ट किया आफ्टर देट ऑफ फिस फादर कल्यानमन अन 25 दिसंबर 1574 इस्वी में उनकी उनके पिताजी कल्यानमन के मृत्यू के पश्चार राय सिंग विकानेर के शासक बन गया वन राय सिंग वस लुकिंग आफ्टर जोगपूर अड्मिन्स्ट्रिशन इब्रहाम मिर्जा रिवोल्टेड इन नागोः जब राय सिंग जोगपूर का प्रशासन देख रहे थे इब्रहाम मिर्जा ने नागोः में विद्रों किया राय सिंग एलिमनेटेड हिन इन ए विलेज में काटोली नाम एक गाउ में उसे मार दिया एक कॉन्फिक्ट तुक प्लेस बेट्वी सिरोई देवडा सुर्तान और वीजा देवडा सिरोई देवडा सुर्तान और वीजा देवडा के मद्य एक जगड़ा हुआ अट ताइम राय सिंग अटेग्ड सिरोई एन फोस वीजा आउट आउट अप दा स्टीव उस समय पर राय सिंग ने सिरोई पर हमला कर दिया और वीजा को जब्रदस्ती राज्य से बाहर नुकाल दिया उसने सिरोई का आदा शेत्र मुगल सामराज्य में रखा एंड गेव इट तू महाराना प्रताः अस्ट्रेंजड स्टेप ब्रदर जगमल वहाद को मेवार और मेवाड से आए महाराना प्रताः के अलग हुए सौतेले भाई जगमल को दे दिया सौतान अटेक्ड दा मुगल सौतान ने मुगल्स पर हमला कर दिया ए बैटल तुट प्लेस बेट्रीन बोद आर्मीस अटे प्लेस काल्ड दातनी इन 1583 AD 1583 इस्वी में दातनी नामक जगेपार दोनों सेनाव के मद्धिर युद हुआ जगमल डाइड इन बैटल ऑफ दातनी एंड सौतान रियॉक्पिपाइड से रोग दातनी के युद्ध में जगमल मारा गया और सुल्तान ने सिरोई जीत लिये अग्बा ग्रांटेड हिम दा जुनागड रीजन इं 1593 AD राय सिंग से खुश होकर अग्बार ने उसे 1593 इस्वी में जुनागड शेत्र दे दिया अग्रांटेड हिम दा जागीर और शम्षाबाद और नूरपूर इं 1604 AD और राय की उपादी भी दी और राय की उपादी भी दी बेत्वीन 1589-1594 AD राय सिंग बेंड जुनागड विकाने अंडर धातर गाइड़ने फिर्मीनिस्टर करमचन और इंसर्टेड प्रसिष्ष्ष्ति नेमें राय सिंग प्रसिष्ष्ष्ष्ष्ष्षि ओर देवर देयर 1589 से 1594 इस्वी के बीच राय सिंग ने अपने प्रधान मंत्री करमचन के नेत्रतु में बिकानेर में जुनागण बनवाया और वहां राय सिंग प्रसिष्टी नामक एक प्रसिष्टी लगवाया राय सिंग वस आल्सो एलिटरेट मैं राय सिंग एक शिक्षित व्यक्ति था He wrote a commentary based on the language of Rai Singh Mahosar, Vedic Vanshavali, Jyotish Ratnamala and astrological books. उन्होंने राय सिंग महोसर, Vedic Vanshavali, Jyotish Ratnamala और Jyotishी किताबों की भाशाक के आधार पर व्याक्यात्मक व्याक्यात्मक निवंद लिखाद। In a treatise named Karam Chandra, Vanshokirtana, he has been addressed as Rajendra. Karam Chandra, Vanshokirtana नाम काव्य में उन्हे राजंद्र बुलाया गया। During the reign of Raj Singh, Vikaner experienced a severe famine. Raj Singh के शासन के दोरान, Vikaner ने बेंकर आकाल का सामना किया। Raj Singh opened Sadavrak at several places and arranged fodder for animals. Raj Singh ने कई स्थानों पर Sadavrak खुलवा है और जानवरों के लिए चारे का इंतिजाम किया। The beginning of Vikaner style of art is set to have begun during the reign of Raj Singh. Raj Singh के शासन के दोरान, Vikaner शैली की कला की शुरुवार मानी जाती है। Raj Singh died at a place called Burhanpur in South India on 21st January 1612 AD. Raj Singh की मृत्यू 21st January 1612 AD में दक्षिन भारत में बुरहन पूर नामक स्थान में हुई। At some places in South India, Raj Singh saw and embraced a bush named fog in a desert and site. दक्षिन भारत में कुछ स्थानों पर Raj Singh ने रेगिस्थान में होने वाले fog नामक जाडी को देखा और उसे गले लगाया एंड सेड और कहा तू चाई देशी रूखड़ा मैं परदेशी लोग। माने अक्बर देडिया क्यों तू आयो फोग। अर्थात meaning you are a native plant whilst I am a foreigner. तुम एक देशी पौदे हो जबकी मैं एक विदेशी हूँ. अक्बर has sent me forcefully over here. अक्बर ने मुझे जबरदस्ति यहां भेजा. बट फॉग, why have you come here? लेकिन फॉग, क्यों तुम यहां आये ठोग। तो इसी के साथ हमारा यहां टॉपिक यही end होता है. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा. Thanks for watching.